है गाइज मेरा नाम है अभी शेक महाजन आप देख रहे हो जैनरिक टैकी तो आज की वीडियो में आपके लिए के आया हूँ फर्स्ट इंप्रेशन और रिव्यू आफ लिनोगो का लेटेस्ट लाइप टॉप लिनोगो का जो गेमिंग लैप टॉप सीरीज आइडिया पैड लैप टॉप कंसिडर कर सकते हो अगर आपको वीडियो अच्छी लग जाए तो लाइक कर देना एंड एसी और वीडियो में देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना विदा वेस्टिंग ताइम वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों जो उसका सबसे बेस मॉडल है उसमें आपको 15.6 इंच की फुल HD डिस्पले मिलती है जो एंटी गले डिस्पले है लेकिन IPS नहीं है बाकी सभी मॉडल में आपको IPS डिस्पले देखने को मिल जाएगा एंड 1TB की हार्डिस देखने को मिल जाएगी जो की 5400 RPM के साथ आएगी ये एक ड्रॉबैक है इसमें आपको एंवीडिया का 1050 3GB ग्राफिक्स कार्ट देखने को मिल जाता है तो मैं आपको यही खाऊंगा कि इससे अच्छा आप जो एसर नाइट्रो 5 का i5-9 Gen वाला प्रॉसेश लैप्टॉप है वो ले सकते हो इस समय वो अगर आप फिलिपकार पे चेक करोगे तो आ अगर आप लेप्टॉप लेने की सोच रहे हो तो आप कोशिश करना कि आपको जो हार्डिस्क है वो 7200RPM वाली अगर मिल जाए इस प्राइस में तो अच्छा है इसलिए मैं आपको एसर नाइट्रो 5 रिकमेंड कर रहा हूं उसके बाद आपको आपको एसर नाइट्रो 5 रि देखने को मिलता है आपको सिंगल ऑडियो प्लस माइक जैक देखने को मिल जाएगा सो पोर्स की कॉन्फिकरेशन भी अच्छी है लेकिन जो यूस्बी पोर्ट है वो दो हैं तीन एक्सपेक्ट कर सकते हैं आपको काड़ रेडर स्लॉट किसी भी वेड़े में देखने को न तो गेमिंग लेपटोफ हो यानि अच्छी परफॉर्मेंस वाला लेपटोफ चाहते हो लेकिन गेमिंग लेपटोफ की जो जनरली आपको मार्केट में लुक्स देखने को मिलती है अग्रेसिव लुक्स होती है उसकी हवी इनवेट होते हैं अगर आप वह चीजे नहीं चा अगर मैं इसकी बिल्ड को लेटी की बात करने तो ओवराल बिल्ड को लेटी से मुझे को इस्यू नहीं लगा लुक्वाइस भी लैपटोफ बहुत अच्छा देखने को लगता है और जो इसकी बिल्ड की फिलिंग थी वह भी अच्छी थी काफी तीन बैस आपको देखने क का रही थी यस की जो है वह आपको रिस्पॉंस कर रही है और यूर प्रेसिंग सम्थिंग तो यह बहुत अच्छी बात थी ओवराल की बात करूं तो आपको नुमेरिक की अलग देखने को मिल जाती है तो डिजाइन के मामले में आपको को इस्यू नहीं आएगा ओवराल आ आपको डिफरेंस किया देखने को मिलता है उसमें आपको इन्वीडिय का ग्राफिक्स कार आपको 4GB का देखने को मिल जाएगा तो इस बड़िकुलर लैप्टॉप में आपको 4GB के GTX 1650 के ग्राफिक्स कार मिलते हैं ये एक डिफरेंस और दूसरा आपको IPS डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और उसका प्राइस जो है वो अरूं 66,000 है तो वह भी आप चेक आउट कर सकते हो उसमें बस फरक यह है कि आपको 128GB की SSD मिलती है रेस्ट ऑल दा तिंग्स हैं एक और चीज में आपको बता दूँ कि अगर आप स्लोट की बात कर रहे हो तो इसमें आप हार एक लैपटॉप में फर्दर SSD भी जो है एक्सपैंड कर सकते हो एंड आपको रैम भी जो है आपको 16GB जो है एक्सपैंड करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है उसके बाद अगर मैं बात करूं एक लास्ट वेरियंट की जो आई सेवन नाइजन के साथ आता है आपको 256GB की SSD देखने को मिल जाती है and the big difference is उसमें आपको GTX 1050 मिलता है 1650 नहीं मिलता और उसको जो प्राइज है वो जो इसका मैंने i5 वाला हाइस्ट वेरिंग जाए 66 उससे थोड़ा ही जादा है 45,000 आपको around 72,000 मिल जाएगा तो अगर आप i7 9th Gen के साथ जाना चाहते हो तो i5 से जाएदा difference नहीं है लेकिन वहाँ प्राइस कट हुआ है just because क्योंकि आपको 1650 नहीं मिलता 1050 मिलता है so यह सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी overall जो सारी सीरीज है पूरे laptop की काफी चीज़ें आपको common देखने को मिल जाती है just graphics जैसे सबसे बेस वेरियंट था समें 3 GB GTX 1050 मिलते हैं तो मुझे इन laptops में जो कमी लगी वो यह लगी एक हाड़ेस का आपको 5400 RPM के साथ मिलती है और डूसरी जो मुझे समें कमी लगी इसमें graphics और प्रोसेसर के combination मुझे कुछ समझ नहीं है अगर आप i7 910 दे रहे हो तो उसके साथ atlix में इस्पेक्ट करता हूं क कि आपको GTX 1650 देना चाहिए एक अच्छी performance के लिए तो यस i7 वाले में price cut है just because of this that's why i5 जो top model है और जो i7 का basic model है उस दोनों में आपको डिफ्रेंट सेखने को नहीं मिलता लेकिन guys मैं आपको यही recommend करूंगा कि आप इन अगर इन laptops को लेने का सोच रहे हो तो please go and check out the Acer Nitro 5 series जो की 2019 में launch होई है तो आज की वडियो पास इतना ही आशा करता हूं को वीडियो अच्छी लगी होगी है तो you know what you have to do you have to like my channel and you have to like this video and please do subscribe my channel if you want to see videos like these in future also so in the end I will say Jai Hind thanks for watching thanks a lot